नमस्कार आदाब, मैं रवि कुमार गुप्ता हाजिर हूँ बिहार की headlines विद darbhanga की खास खबरों के साथ। मुख्यमंत्री बिहार नीतीश कुमार ने पीएम मोदी की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में हुए शामिल। 16 जनवरी से शुरुआत होने वाली कोरोना वैक्सीनेशन के संबंध में मेड इन इंडिया वैक्सीन पर सबकी निगाहें, सऊदी अरब से लेकर दक्षिण अफ्रीका तक मांग। बिहार में फिर से रुलाने लग गई है प्याज की कीमत, दाम में 5 से 10 रुपए की बढ़ोतरी। बिहार में 16 जनवरी से लगेगा कोरोना वैक्सीनेशन 300 जगहों पर। बिहार में बिजली उपभोक्ताओं को राहत, अब 3 किस्तों पर जमा करें लंबित बकाया। दो नाबालिग छात्र नेपाल के पटना में बरामद, नेपाल में किया गया था अपहरण। सुपौल में डकैतों ने डीलर के घर की लाखों की चोरी, वे फोड़ा बम। बेगूसराय में पुलिस के हत्थे चढ़ा बिहार के आपराधिक गैंग गिरोह का सरगना। कैमूर में सड़क किनारे पलटा बालू लदा ओवरलोड ट्रक। बेगूसराय में पतंग उड़ाने के दौरान करंट लगने से बच्चे की मौत। darbhangaairport पर आज चौथे रूट अहमदाबाद के लिए फ्लाइट शुरू। darbhanga में कल 4 बजे विश्वविद्यालय चौरंगी में darbhanga महोत्सव का शुभारंभ। darbhanga में मनाया गया सुरक्षित बचपन दिवस। बिहार में 30 जनवरी को विपक्ष का मानव श्रृंखला वे 25 जनवरी को पूरे राज्य में मशाल जुलूस। बिहार विधान परिषद उपचुनाव नामांकन आज से शुरू। बिहार में दाखिल खारिज का काम ठप, 5 लोगों का भी नहीं हो पाता है काम। 15 फरवरी तक जारी हो जाएगा पंचायत चुनाव अधिसूचना। मारवाड़ी कॉलेज के समस्याओं को लेकर एमएसयू ने की बैठक। अब खबरें विस्तार से।
मेड इन इंडिया वैक्सीन पर सबकी निगाहें, सऊदी अरब से लेकर दक्षिण अफ्रीका तक मांग हो रही है दवाई की। भारत में कोरोना वायरस के नए स्ट्रेन की एंट्री के बीच अब जल्द ही वैक्सीनेशन शुरू होने जा रहा है। वहीं इस बीच कई देश कोरोना वैक्सीन को लेकर भारत का रुख कर रहा है। दरअसल Saudi Arab, Bangladesh, Brazil, Morocco, Myanmar, दक्षिण अफ्रीका जैसे देश ने भारत से कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की आधिकारिक मांग की है। पिछले एक सप्ताह से प्याज प्रति किलो सात रुपये बढ़ गया है। खुदरा बाजार में उसकी कीमत सैंतीस रुपये थी, जो बढ़कर अब चौवालीस रुपये हो गया है। प्याज की बढ़ती कीमत खरीदारों के लिए परेशानी पैदा कर रहा है। होलसेल मंडी के दुकानदारों का कहना है कि नासिक व इंदौर में अचानक प्याज की कीमत में उछाल आ गया है। इसका असर व्यापार पर पड़ रहा है। प्याज के भाव बढ़ने से कारोबारों में थोड़ा मंदी हो गया है। एक सप्ताह पूर्व बाजार समिति की मंडी से रोज करीबन साढ़े तीन सौ टन प्याज की खपत थी, जो घटकर तीन सौ टन आ गया है। दुकानदारों का कहना है कि पहले प्याज के भाव में दो तीन रुपये प्रति किलो का उतार चढ़ाव होता था, लेकिन अब एक दिन में पाँच से दस रुपये प्रति किलो प्याज का भाव बढ़ गया है।
बिहार में 16 जनवरी से शुरू होगा कोरोना वैक्सीनेशन। 300 जगहों पर 1500 कर्मियों की टीम रहेगी तैनात। बिहार में 300 चिन्हित स्थलों पर 16 जनवरी से कोरोना टीकाकरण का कार्य शुरू होगा। पहले चरण में 1500 कर्मियों की टीम स्वास्थ्य कर्मियों को कोरोना टीका लगाएगी। राज्य के प्रत्येक केंद्र पर पाँच सदस्यीय टीम का गठन टीकाकरण के लिए किया गया है। एक केंद्र पर एक दिन में 100 लोगों को टीका लगाया जाएगा। यह बात स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कही है। उन्होंने कहा है कि कोरोना टीकाकरण अभियान को सफल बनाने के लिए स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह से सतर्क और सजग है। बिहार के बिजली बकायेदारों के लिए राहत की खबर। वैसे बिजली उपभोक्ता जो कोरोना काल से लेकर अब तक अपना बिजली बिल का भुगतान नहीं कर सके हैं और बिल की राशि अधिक हो गई है, उन उपभोक्ताओं के लिए बिजली कंपनी अभी किस्त में बिल भुगतान की सुविधा बहाल की है। इसमें तीन किस्तों की सुविधा दी गई है। पहली किस्त में बिल की राशि का पैंतीस फीसदी और बाकी पैंसठ फीसदी राशि दूसरे तीसरे किस्तों में जमा करनी होगी। उपभोक्ताओं को यह किस्त वाली सुविधा का लाभ 31 जनवरी तक ही मिलेगा। बिहार के सुपौल में अपराधियों ने बड़ी घटना को अंजाम दिया है, जहां रविवार की देर रात हथियारों से लैस डकैतों ने डीलर के घर पर धावा बोल दिया। लाखों रुपए कैश और गहने लूटकर फरार हो गए। घटना जिले के सदर थाना क्षेत्र के धुरधुर चौक की बताई जा रही है, जहां डकैत हथियारों से लैस थे, बम भी रखे हुए थे। डकैती के दौरान शोर सुन पड़ोसी की नींद खुली तो डकैत बम फेंककर भाग गए। बम विस्फोट से पड़ोसी जख्मी हो गए। जानकारी के मुताबिक रविवार की देर रात 10 से 12 की संख्या में हथियारबंद डकैतों ने डीलर देवनारायण चौधरी के घर धावा बोला। अपराधियों पर अंकुश लगाने के लिए एक्शन मोड में आई है पुलिस। पुलिस को मिली बड़ी सफलता। पुलिस ने एक गैंग के सरगना को दो साथी के साथ गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार अपराधियों के पास से पुलिस को कार्बाइन, पिस्टल एवं गोली मिली है। सोमवार को अपने कार्यालय कक्ष में आयोजित प्रेस वार्ता में बेगूसराय एसपी अवकाश कुमार ने बताया कि नवकोठी थाना क्षेत्र के पहसरा का रहने वाला कुख्यात अपराधी और गैंग के सरगना गोरेलाल सिंह को नया गांव थाना क्षेत्र से नशे की हालत में गिरफ्तार किया गया, जिसके बाद बखरी डीएसपी के नेतृत्व में गठित टीम ने नवकोठी थाना से विभिन्न ठिकानों पर छापेमारी कर गोरेलाल सिंह गैंग के अपराधी पहसरा निवासी आलोक कुमार एवं अन्य युवा चिंटू कुमार को गिरफ्तार किया है। कैमूर के मोहनिया थाना क्षेत्र के देवकली के पास एनएच टू पर बालू लदा ट्रक अधिकारियों के नजर से बचाने के चक्कर में सड़क किनारे पलट गई। ट्रक में चालक और खलासी दोनों फंस गए, लेकिन कुछ देर बाद मौके पर पहुंचे एनएचएआई और ग्रामीणों ने चालक को किसी तरह से निकाल लिया और खलासी का भी रेस्क्यू किया गया। मिली जानकारी के अनुसार बताया जा रहा है कि रविवार की रात बालू लदे ओवरलोड ट्रक को पकड़ने के लिए अधिकारियों द्वारा एनएच टू पर ट्रकों को जांच की जा रही थी, लेकिन जैसे ही अधिकारी वहां से रात में ड्यूटी बदलने के दौरान हटे, उसी समय बालू लदे ओवरलोड ट्रक पकड़ाने के डर से अधिकारियों की नजर चुराकर भागने लगा। इसी दौरान अनियंत्रित होकर ट्रक चाट में जा पलटा और चालक उसी में फंस गया। बेगूसराय में पतंग उड़ाने के दौरान करंट की चपेट में आने से बच्चे की मौत हो गई। हादसे के बाद घर में कोहराम मच गया। घटना गढ़पुरा थाना इलाके के रक्सी कनौसी गांव की है। मिली जानकारी के अनुसार बताया जा रहा है कि रविवार की शाम गढ़पुरा थाना क्षेत्र के दुनही पंचायत अंतर्गत रक्सी गांव में एक सब्जी लगे खेत में पतंग उड़ाने गया तेरह साल का मनीष करंट की चपेट में आ जाने से गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसके बाद परिजन उसे आनन फानन में अस्पताल ले गए, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। मृत बच्चे की पहचान कनौसी निवासी रामनारायण यादव के तेरह साल के बेटे मनीष कुमार के रूप में की गई। परिजनों ने बताया कि सब्जी लगे खेत में चारों तरफ किसान ने जंगली जानवरों से बचाव के लिए नंगे तार से घेराबंदी कर रखी है। उसी के चपेट में आ जाने से मनीष की मौत हो गई। darbhangaairport से आज चौथे रूट अहमदाबाद के लिए फ्लाइट शुरू। darbhangaairport से हवाई यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए खुशी की खबर है। बताते चले कि आज से अहमदाबाद के लिए darbhangaairport से विमान सेवाएं शुरू हो चुकी है, जिससे लोग काफी उत्साहित नजर आ रहे हैं। इसके लिए टिकट की बुकिंग पहले से ही शुरू हो चुकी थी। वहीं विमानन कंपनी स्पाइस जेट ने अहमदाबाद से टिकटों की बुकिंग को लेकर यात्रियों की प्रतिक्रिया अच्छी बता रही है। यात्रियों को मिल रहे बेहतर रिस्पांस। अहमदाबाद से darbhanga के लिए नौ पचपन में विमान उड़ान भरेगा, जो बारह पंद्रह में darbhanga पहुंचेगा। पूर्व वर्ष की भांति इस वर्ष भी darbhanga महोत्सव का सफल आयोजन होने जा रहा है, जिसका उद्घाटन कल यानी बारह एक दो हजार इक्कीस को होने जा रहा है। पाक शोभा यात्रा एमएलएसएम कॉलेज से आरंभ होकर विश्वविद्यालय चौरंगी तक समय तीन बजे जाएगी। उद्घाटन सत्र में चौरंगी विश्वविद्यालय परिसर समय चार पंद्रह बजे पहुंचेगी। darbhanga में मनाया गया सुरक्षित बचपन दिवस। आज ग्यारह जनवरी को नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित कैलाश सत्यार्थी का जन्मदिन को सुरक्षित बचपन दिवस के रूप में सीएम कॉलेज के छात्र जयप्रकाश कुमार साहू ने अपने सहपाठियों के संग किलाघाट एवं शिक्षक सुजीत कुमार ने छात्र छात्राओं के संग हसन चौक के निकट मनाया। इस अवसर पर छात्रों ने बाल मजदूरी, बाल विवाह, बाल तस्करी को रोकने के लिए लोगों को जागरूक करने का संकल्प लिया।
शिक्षक सुजीत कुमार ने सत्यार्थी के द्वारा किए गए संघर्षों को रेखांकित कर छात्रों को बतलाया। इस अवसर पर सीएम कॉलेज के छात्र जयप्रकाश कुमार साहू ने कहा कि कैलाश सत्यार्थी एक व्यक्ति ही नहीं अपितु प्रेरणा का विराट रूप है। उन्होंने बच्चों के बचपन को बचाने के लिए जिस निष्ठा, समर्पण, त्याग और विश्वास के साथ काम किया है वह हम सभी के लिए प्रेरणा स्रोत है। किसान विरोधी तीन कृषि कानून को रद्द करने, बिजली बिल 2020 वापस लेने, न्यूनतम समर्थन मूल्य पर धान खरीदने की गारंटी करने, धान खरीद की सीमा समाप्त करने, बिहार में मंडियों को फिर से बहाल करने आदि मांगों पर अब 25 जनवरी की बजाय महात्मा गांधी शहादत दिवस यानी 30 जनवरी को महागठबंधन के आह्वान पर माले व अखिल भारतीय किसान महासभा द्वारा पूरे बिहार में मानव श्रृंखला का आयोजन किया जाएगा। माले नेताओं ने यह कहा है कि अब 25 जनवरी को यानी गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर पूरे राज्य में 26 जनवरी को आहूत किसान परेड के समर्थन में मशाल जुलूस का आयोजन भाकपा माले व किसान महासभा के बैनर से किया जाएगा। चट्टी बाजार व गांव में सभाएं आयोजित कर इन कानूनों की असलियत आम लोगों के बीच रखी जाएगी। 26 जनवरी को राज्य में खेती बचाओ देश बचाओ संविधान बचाओ संकल्प दिवस का आयोजन किया जाएगा। हम तीन कानून को रद्द करने तथा संघर्ष कर जारी रखने का संकल्प लेंगे, ऐसा माले नेताओं ने कहा। बिहार विधान परिषद की दो सीटों के लिए उपचुनाव होने हैं, इसको लेकर अधिसूचना जारी कर दी गई है। बता दें कि बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी और विनोद नारायण झा के परिषद सदस्य की सीट खाली होने के कारण यह चुनाव करवाया जा रहा है। विधान परिषद चुनाव के लिए 11 से 18 जनवरी तक प्रमंडलीय आयुक्त के कार्यालय में नामांकन होगा और इसे लेकर के प्रमंडलीय कार्यालय में भी तैयारी पूरी कर ली गई है। वहीं इक्कीस वहीं 21 जनवरी तक नाम वापस लिया जा सकेगा। यह चुनाव 28 जनवरी को होगी और उसी दिन मतदान भी किया जाएगा। बिहार में इन दिनों जमीन के दाखिल खारिज कराने का काम बिल्कुल कछुए की चाल में रेंग रहा है। ऑनलाइन व्यवस्था होने के बावजूद भी म्यूटेशन के लिए लोगों को काफी इंतजार करना पड़ रहा है। याचिकाओं की संख्या तो बढ़ गई, लेकिन समय पर निष्पादन नहीं हो पा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक 100 में से 5 लोगों का भी काम अधिकारी समय पर पूरा नहीं कर पा रहे हैं। बिहार में दाखिल खारिज के आवेदन में केवल तीन दशमलव छियालीस प्रतिशत का ही निष्पादन समय पर हो पा रहा है। यह आंकड़ा पिछले साल 1 दिसंबर तक का है। खुद विभाग की समीक्षा बैठक में यह खुलासा हुआ है कि आखिरकार अधिकारी कर क्या रहे हैं। इस बात का भी खुलासा हुआ है कि ऑनलाइन म्यूटेशन का निपटारा हो भी जाता है तो कर्मी जानबूझकर त्रुटि छोड़ देते हैं।
सर्किट हाउस में पंचायती राज मंत्री भूपेंद्र सिंह ने क्षेत्रीय अध्यक्ष रजनीकांत महेश्वरी के साथ बरेली और अंबाला जिले के भाजपा नेताओं के साथ बैठक की। उन्होंने कहा कि 15 फरवरी को त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की अधिसूचना जारी होने के बाद मार्च के अंत या फिर अप्रैल के पहले सप्ताह में ग्राम पंचायत के चुनाव संपन्न करवा लिए जाएंगे। इसके बाद क्षेत्र पंचायत और फिर जिला पंचायत का चुनाव कराया जाएगा। मई में त्रिस्तरीय चुनाव संपन्न हो जाएगा। पंचायत चुनाव में आबादी के हिसाब से आरक्षण रहेगा। आज मिथिला स्टूडेंट यूनियन के मारवाड़ी कॉलेज सदस्य नारायण मिश्रा, गौतम झा व नीतीश कुमार के नेतृत्व में कॉलेज में छात्रों को होने वाले समस्याओं को लेकर बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में एमएसयू के विश्वविद्यालय अध्यक्ष अमित कुमार ठाकुर व विश्वविद्यालय प्रभारी अमन सक्सेना ने छात्रों को संबोधित किया। इस बाबत एमएसयू विश्वविद्यालय प्रभारी अमन सक्सेना ने कहा, मारवाड़ी कॉलेज आज डिग्री बांटने का अड्डा बन चुका है। प्रत्येक वर्ष हजारों की तादाद में यहां डिग्रियां बांटी जा रही है। कॉलेज में छात्रों के लिए मूलभूत सुविधा भी उपलब्ध नहीं है। छात्र संघ कार्यालय कई महीनों से बंद पड़ा हुआ है और पानी पीने के लिए शुद्ध पेयजल की व्यवस्था भी नहीं है। काउंटर पर छात्राओं को अवैध वसूली की जा रही है। छात्र संघ और कॉलेज प्रशासन इस ओर ध्यान नहीं दे रहा है, जिस कारण यह कॉलेज आज बद से बदतर होते जा रहा है। बैठक में यह निर्णय लिया गया है कि मिथिला स्टूडेंट यूनियन छात्र हित संबंधित मुद्दे को लेकर लड़ाई शुरू करेगी।
यह वीडियो हमारा फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें वे फॉलो करें। यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।